दोस्तों आज की कहानी है भाभी इस बार ननद को पुरा मायरा आप ही कर दो, हम तो कुछ कर नहीं पाएंगे। दोस्तों कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो। दिव्या अपने पति सुरेश के साथ ननद गीता की बेटी की शादी में आई थी। बेटी सुबह विदा हो गई थी। मेहमान भी एक एक करके विदा हो रहे थे। दिव्या और उसके पति सुरेश ट्रेन से आए थे। ट्रेन का समय शाम का था, इसलिए अब वे शाम को विदा ले रहे थे। दिव्या महसूस कर रही थी कि कल मायरा के प्रोग्राम के बाद से ही दीदी उनके साथ कुछ उखड़ी उखड़ी सी उनके व्यवहार में वह स्नेह, अपनापन और जोश दिखाई नहीं दे रहा था जो देवर देवरानी के साथ व्यवहार में दिखाई दे रहा था। अंत विदाई के समय भी जब दिव्या ने ननद गीता का वही उपेक्षित सा व्यवहार देखा तो उससे रहा नहीं गया। उसने ननद से पूछ ही लिया, क्या बात है दीदी, आप कुछ नाराज नाराज दिख रही हैं। मायरा का सामान आपको पसंद नहीं आया या कोई कमी रह गई? दिव्या का प्रश्न पर ननद गीता थोड़ा सा खुश होते बोली, नहीं नहीं, मीता की पसंद तो बहुत अच्छी है, सब कुछ बहुत अच्छा है। फिर मुंह बिगाड़ते हुए बोली, लेकिन तुम क्यों पूछ रही हो ये सब? और बगैर गीता की बात सुने ये कह कर वह अंदर चली गई कि अभी घर में बहुत काम पड़ा है। दिव्या ने सुरेश की ओर देखा तो सुरेश भी बहन के इस तरह के व्यवहार से अब सेठ सा लगा। दोनों रिक्शे में बैठकर स्टेशन पहुंचे। दिव्या ने माहौल को तनाव रहित करने के लिए हल्की फुल्की इधर उधर की बात कर अपना और सुरेश का ध्यान ननद के व्यवहार से हटाया। एक घंटे में वे अपने घर पहुंच गए। वैसे तो दिव्या की सोच बड़ी थी, छोटी छोटी बातों को वह नजरअंदाज कर देती थी, किंतु उसे ननद गीता का व्यवहार कुछ समझ नहीं आया। उसने महसूस किया कि ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है। रात में जब वह बिस्तर पर लेटी तो बार बार गीता के शब्द उसके कान में गूंज रहे थे। उनके बोलने का लहजा उसे अभी तक चुभ रहा था। नहीं नहीं, मीता की पसंद तो बहुत अच्छी है, लेकिन तुम ये सब क्यों पूछ रही हो? दिव्या से रहा नहीं गया। सुबह उठते उसने ननद को फोन लगाकर पहले अपने सकुशल घर पहुंचने की सूचना दी। फिर उसने बहुत समझदारी से गीता से कहा, दीदी आपको कान के झुमके या कोई कपड़ा पसंद नहीं आया हो तो बता दीजिएगा, मैं चेंज करवा दूंगी।
सुनार से और कपड़े वाले से सारा सामान मैं ये कह कर लाई थी कि पसंद नहीं आएगा तो बदलना होगा। दिव्या की बात सुनकर अब गीता के कान खड़े हो गए। कहने लगी, सामान तो सारा मीता लाई थी। ननन के मुंह से ये सुनकर दिव्या को बड़ा आश्चर्य हुआ। उसे अब सारी कहानी थोड़ी थोड़ी समझ आ रही थी। उसने पूछा, ये आपको किसने बताया? गीता ने कहा, खुद मीता ने रात को मेरे सभी ससुराल वालों के सामने सारा सामान दिखाते हुए बताया कि बहुत उत्साह के साथ उसने सामान खरीदा है। उसने ये भी बताया कि भाभी का फोन आया था, कह रही थी तुम्हारे भैया का आजकल स्वास्थ्य खराब होने के कारण कामकाज कुछ ज़्यादा नहीं चल रहा है, इसलिए तुम ही सारा सामान ले आना, हम अगले मायरा में कर देंगे। तब दिव्या ने ननद गीता को सारी हकीकत बताई कि फोन मैंने नहीं, मीता ने मुझे किया था कि भाभी अभी आपकी देवर का काम ज़्यादा नहीं चल रहा है तो इस बार पूरा मायरा आप ही कर दो, हम तो कुछ कर नहीं पाएंगे, हमें तो दीदी जो करना था वो करना ही था, इसलिए मैंने कहा ठीक है। और शादी में आने के लिए जब वे शाम को निकले तो घर आई थी। तब मीता ने कहा, मायरा का सारा सामान कार में रखवा दो भाभी, आप लोग की ट्रेन सुबह जल्दी की, इतना सामान उठाकर कहाँ लाओगी, रात में मैं दीदी को सब बता मैं भी दूंगी, आप तो सुबह समय पर ही पहुँचेंगे। तो मैंने भी खुशी खुशी सारा सामान कार में रखवा दिया था, सोचने की तो कुछ बात भी नहीं थी। अब ननन गीता का माथा ठनका। दिव्या और सुरेश के साथ किए अपने व्यवहार पर शर्मिंदा तो वह थी कि किंतु उसे मीता पर बहुत क्रोध आने लगा। बोली, मैं अभी मीता से बात करती हूँ। तब दिव्या ने कुछ सोचते हुए ननन गीता को शांत करते हुए कहा, रहने दो दीदी, फोन पर बात करने का कोई मतलब नहीं, जब आप यहाँ आओगे तब आमने सामने बात करेंगे ताकि समझ आए मीता ने ऐसा क्यों किया। हाँ, अभी आप उसे ये मत पता चलने दीजिए कि हमें उसकी चालाकी समझ आ गई है। ठीक है, कहकर गीता ने तो फोन बंद कर दिया, पर दिव्या हतप्रभ थी। उसे आश्चर्य हो रहा था कि रिश्तों में इतनी चालाकी कोई कैसे कर सकता है। हालांकि एक दो बार पहले भी मीता ने इस तरह की छोटी छोटी चालाकियां उसके साथ की थी, पर दिव्या ने ये सोचकर नजरअंदाज कर दिया था कि छोटी सी बात है, क्यों मीता को सबके सामने शर्मिंदा करूं। पर इस बार तो मीता ने हद ही कर दी। अभी यदि इसे सबक नहीं सिखाया तो उसकी तो हिम्मत बढ़ती जाएगी। और ये सोचते हुए उसने ननन को कहा कि आमने सामने बात करेंगे ताकि वह सबके सामने शर्मिंदा होवे और आगे से ऐसी हरकत करने से बाज आए। मीता की तरफ से तो दिव्या का मन खटा हुआ, पर ननद गीता भी उसके मन से उतर रही थी। दीदी के लिए रिश्तों।
के कोई मायने नहीं, वह रिश्तों को धन की तुला पर तोलती है। सोच सोच कर भी दिव्या को आश्चर्य हो रहा था। मीता की चालाकी के साथ ही ननद गीता की छोटी मानसिकता से दिव्या हतप्रभ थी। आजकल रिश्तों में भावनाएं, संवेदनाएं सब कहाँ लुप्त हो गई। वह समझ नहीं पा रही थी कि आखिर ये कैसे रिश्ते हैं। अगले माह रक्षाबंधन का पर्व था। इस बार ननद गीता एक दिन पहले आ गई। रात में ननद से मिलने देवर के साथ मीता भी आ गई। बातों बातों में ननद गीता ने मीता को पूछा, मीता कान के बूंदे तुम किस जोहरी के यहाँ से लाई थी और कितने ग्राम के हैं? मीता अब दिव्या का चेहरा देख रही थी। दिव्या ने कहा, मीता को कैसे पता होगा दीदी, मीता थोड़ी मेरे साथ गई थी। ननद गीता बोली, लेकिन मीता तुमने तो मेरे सभी रिश्तेदारों के सामने ये कहा था कि सारा सामान मैं लाई हूँ। फोन वाली बात भी उन्होंने दोहराई कि तुमने तो ये भी बताया था कि भाभी का फोन आया था और उन्होंने कहा कि हम तो इस बार कुछ नहीं कर पाएंगे। मीता की सारी पोल खुल चुकी थी। दिव्या ने उसे समझाया, ये अच्छी बात नहीं है मीता, झूठ कभी ज़्यादा दिन नहीं चलता। तुम पहले भी इस तरह की चालाकियां मेरे साथ कर चुकी हो, क्यों करती हो तुम ये सब? मीता को सबके सामने बहुत शर्मिंदगी का सामना करना पड़े। उसने सबसे माफी मांगी। दिव्या ने कहा, केवल माफी मांगने से काम नहीं चलेगा, आज सबके सामने वचन दो कि आगे से कभी ऐसी चालाकियां किसी के साथ नहीं करोगी। मीता ने वचन दिया कि नहीं, आगे सब वह ऐसा कभी नहीं करेगी। दिव्या ने माहौल को सामान्य करते हुए सबको डिनर टेबल पर आमंत्रित किया। दूसरे दिन सबने खुशी खुशी रक्षाबंधन का पर्व मनाया। ननद गीता को सुबह विदा लेनी थी। रात में जब देवर और मीता चले गए तब दिव्या ने ननद को कहा, दीदी बुरा मत मानिएगा, मुझे आपसे भी शिकायत है। ननद गीता ने कहा, हाँ भाभी, आपकी क्या शिकायत है, वाजिब है। और फिर दिव्या और अपने भाई से माफी मांगते हुए बोली, मेरा व्यवहार भाभी माफी योग्य तो नहीं है, पर फिर भी मैं माफी मांगती हूँ तो हो सके मुझे माफ कर दो। सच मैंने बहुत ही शर्मनाक व्यवहार आप दोनों के साथ किया और आपके दिल को चोट भी बहुत पहुंचाई। भाई बहन के पवित्र रिश्ते को मैंने अर्थ की तुला पर तोला, उस रिश्ते को जो सबसे प्यारा और पवित्र रिश्ता होता है, हो सके तो मुझे माफ कर दो। दिव्या ने कहा, नहीं दीदी, अब मेरे मन में आपके प्रति कोई मैल नहीं है। अपनी नाराजगी आपको बताकर अब मेरा दिल हल्का हो गया। सुबह विदा लेते समय ननद गीता ने दिव्या को गले लगाते हुए फिर से माफी मांगी और उन्हें अपने घर आने का न्योता देकर खुशी खुशी विदा ली।